इंदौर पुलिस ने त्योहारों के मद्देनजर पुराने आदतन अपराधियों को थाने बुलाकर उन्हें अपराध से दूर रहने की शपथ दिलाई है। दीपावली और आने वाले अन्य त्योहारों को शांति और सौहार्द के साथ संपन्न कराने के उद्देश्य से तुकोगंज थाना पुलिस द्वारा यह कार्रवाई की गई। इसके तहत चाकूबाजी जैसी घटनाओं में शामिल रहने वाले पुराने अपराधियों को चिन्हित कर उन्हें थाने पर बुलाया गया, जहां उन्हें अपराध से दूर रहने की शपथ दिलाई गई। तुकोगंज थाना प्रभारी जितेंद्र यादव ने बताया कि इन आरोपियों से डोजियर भरवाकर उनकी जानकारी भी ली गई है, ताकि उन पर नजर रखी जा सके और क्षेत्र में किसी भी प्रकार का अपराध घटित न हो। पुलिस के वरिष्ठ अधिकारियों ने मोहल्ले के आधार पर पुलिसकर्मियों को जिम्मेदारी सौंपते हुए निर्देश दिया है कि आदतन अपराधियों को समय समय पर थाने में बुलाकर हिदायत दी जाए। इस पहल का उद्देश्य त्योहारों के दौरान किसी अप्रिय घटना को रोकना है और सभी नागरिकों को सुरक्षित माहौल प्रदान करना है।
ये जो आगामी त्यौहार और कानून व्यवस्था को देखते हुए जो पुराने चाकूबाजी के अपराधों में लिप्त रहे हैं, जिन्होंने चाकूबाजी का अपराध किया है, जिनके ऊपर चाकूबाज के अपराध कायम है, उनके साथ उनको सभी को एकत्रित किया गया और उनको ये समझाइश दी गई कि एक तो इस अपराध की बुराई बताई गई कि ये अपराध गलत है भाई, इस तरह के अपराध आपको नहीं करना है। क्योंकि इनके आपस में भी पुराने झगड़े रहे हैं, तो इनसे ये बताया गया अगर आपको कोई तकलीफ है, बात है, तो पुलिस की सहायता लीजिए, पुलिस आपकी जो समस्या है उनको हल करने का प्रयास करेगी। अगर आपने पुनः अपराध किया तो आपके ऊपर कठोर दंडात्मक कार्रवाई करवाने के लिए पुलिस प्रकरण कायम करेगी और आपके विरुद्ध कायमी भी करेगी। और चूंकि एक शपथ का महत्व ये होता है कि आदमी के जहन में बैठ जाती है वो वाली बात, इस कारण से उनको शपथ भी दिलाई गई है कि हम इस तरह के अपराध नहीं करेंगे। तो आगे जब कभी कोई ऐसा वाकया होता है तो इनको ये बात याद रहेगी और ये मैसेज भी जाएगा अन्य अपराधियों में कि पुलिस की निगाह चाकूबाजों के ऊपर है और हम उनको लगातार वॉच कर रहे हैं, उनको लगातार चेक कर रहे हैं। हमारे डीसीपी महोदय जोन 3 महोदय द्वारा ये अभियान पिछले 15 दिन जब से आए हैं तभी से चलाया जा रहा था, तो हम चाकूबाजों को लगातार चेक तो कर ही रहे थे। अब उनको एक बार सामूहिक रूप से एकत्रित करके समझाइश भी दी गई है कि आपके ऊपर पुलिस की निगाह है, आप किसी भी तरीके से कोई भी ऐसा अपराध नहीं करें, नहीं आपके ऊपर पुलिस कार्रवाई करेगी। ये वाला मैसेज उन तक पहुंच गया, कठोरतम कार्रवाई की जाएगी।